अगर आपको कुछ हैवी खाने का मन नहीं कर रहा है और आपका वेट भी कंट्रोल करना है तो आप ये फ्रूट का शेक बना सकते हो। इसमें यहाँ पर आपके पास घर में जो भी फ्रूट है आप ले सकते हो। हाँ, खट्टे फलों को नहीं लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक सेब ले लिया, आप चाहो तो इसका छिलका भी छील सकते हो। और ले लूँगी थोड़ा सा पपीता, आप इसमें अनार भी डाल सकते हो, कुछ भी फल है जो घर में वो डाल सकते हो। और थोड़ा सा मैं केला भी ले लूँगी, हाफ केला ले लूँगी। आप चाहो तो इसमें ड्राई fruits भी डाल सकते हो। इनको दोनों को बारीक सबको काट लेंगे फलों को और उसके बाद मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा मैं चिल्ड मिल्क डाल दूंगी और थोड़ी सी आइस क्यूब डाल दूंगी। अभी विंटर का सीज़न शुरू हो गया, लेकिन मुझको ना ठंडा ठंडा पसंद आता है। इसमें मैं डाल करके इसको मैं बारीक नहीं पीसती हूँ, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करती हूँ। जो fruits आपके मुंह के अंदर आते हैं ना वो मुझको बहुत अच्छा लगता है और इससे मुझको लगता है कि मेरा पेट भी बहुत ज़्यादा भर गया है। इससे आपको दिन भर बहुत एनर्जी मिलती है और आपका वेट भी कंट्रोल रहता है। इसको ट्राई करिएगा, मॉर्निंग में पीजिएगा तो आपको बहुत अच्छे इसके बेनिफिट मिलेंगे। आपको नाश्ता करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। ये अपने आप में एक कंप्लीट ब्रेकफास्ट है।